अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ Mutton Degi Pulao बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। जब भी हम पुलाव बनाते हैं तो हमारी पूरी कोशिश रहती है कि पुलाव ऐसा बने कि उसमें खूब खुशबू आए, एकदम खुशबूदार फ्रेगरेंट सा पुलाव हो, तभी उसमें एक्चुअल टेस्ट आता है। तो उसके लिए हमें पोटली वगैरह बनानी पड़ती है, जो कि काफ़ी टाइम टेकिंग हो जाता है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बहुत आसानी से पुलाव बनाने की रेसिपी दूँगी। सबसे पहले एक प्रेशर कुकर में एक किलोग्राम mutton डाल देंगे। Mutton में बना रही हूँ मैं, लेकिन आप अपने पसंद के किसी भी मीट में इसको बना सकते हैं। अब इसमें दो कप यानी कि 500 ml पानी डाल देंगे, साथ में दो टीस्पून के करीब इसमें नमक डाल देंगे। अब इसमें एक टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और एक टीस्पून भर के डालेंगे हरी मिर्च का पेस्ट या फिर चार पांच हरी मिर्च बग़ैर पीसे भी आप डाल सकते हैं। दो तेज़ पत्ते डाल देंगे और एक टीस्पून डाल देंगे सफ़ेद ज़ीरा। एक दरमियाने साइज़ की प्याज इसमें डाल देंगे और अब प्रेशर कुकर की लिड लगा देंगे। हाई फ्लेम पर इसमें एक सीटी आने के बाद गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और लो फ्लेम पर तकरीबन 10 से 12 मिनट पकाएंगे। तो ये mutton है, 10 से 12 मिनट में आसानी से गल जाएगा। इधर पुलाव के लिए खुशबूदार सा मसाला तैयार कर लेंगे। एक टीस्पून सौंफ लेंगे, एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, सात आठ छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, सात आठ लौंग, एक जावित्री का फूल और एक तिहाई जायफल का टुकड़ा और एक एक इंच के दो टुकड़े दालचीनी के। इसको एक मिक्सी के जार में डालेंगे और इसको फ़ाइन पीस लेंगे, यानी कि इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। तो ये पुलाव का एक बहुत ही खुशबूदार सा मसाला तैयार है। किसी भी पुलाव में आप इसको डालिए, चार चांद लग जाते हैं उसके टेस्ट में। इधर सात से आठ हरी मिर्चों का हमें पेस्ट बना लेना है। थोड़ा सा पानी डालिएगा और पीस लीजिएगा। इधर जब प्रेशर खुद से निकल गया तब हमने इसको खोलना है और इसके अंदर से mutton के पीसेस निकाल लेने हैं और Yakhni को अलग रख देंगे एहतियात के साथ। तो सारे ही mutton के पीसेस हम निकाल लेते हैं और ये बहुत ही खुशबूदार सी एक Yakhni है, तो इसको संभाल के रखना है, इसका इस्तेमाल हमें करना है पुलाव के अंदर। तो साइड में रख देते हैं इसको अभी। अब हम एक बड़ा पैन लेंगे जिसमें कि हमें पुलाव बनाना है और इसमें एक कप तेल गरम कर लेंगे। मैंने यहाँ पर वो तेल यूज़ किया है जिसमें मैंने प्याज को गोल्डन फ्राई किया था। ये मैंने तकरीबन डेढ़ दो प्याज को गोल्डन फ्राई कर लिया है, बाद में इसका इस्तेमाल करेंगे। गोल्डन फ्राइड प्याज का बहुत अच्छा टेस्ट आता है पुलाव में, तो अगर आपको पसंद है तो इस तरह से थोड़ी सी प्याज को गोल्डन फ्राई करके साइड में रख दीजिएगा। अब हमें तेल के अंदर कुछ साबुत गरम मसाले डालने हैं। आधा टीस्पून शाही ज़ीरा डालेंगे, एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा। शाही ज़ीरा नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। एक बड़ी इलायची, चार पांच छोटी इलायची, सात आठ लौंग, आधा टीस्पून काली मिर्च और छोटे छोटे से टुकड़े दालचीनी के तीन चार। तो ये जो साबुत गरम मसाले हैं ये तेल के अंदर चले जाएंगे और इनको हमें हल्का सा क्रैकल कर लेना है जिससे कि इनकी खुशबू तेल के अंदर रिलीज़ हो जाएगी। और अब हम डालेंगे इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज जिनको फ़ाइन स्लाइस कर लिया है और प्याज को हमें हल्का सा गोल्डन हो जाने तक फ्राई करना है। दो तेज़ पत्ते भी डाल देंगे इसमें, दो से तीन। और हमें प्याज को हल्का सा गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेना है। जब प्याज हल्की गोल्डन होने लगेगी, हमने जो mutton अलग किया हुआ है Yakhni से, वो mutton इसमें डाल देना है और दो तीन मिनट के लिए mutton को भून लेंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, साथ में जाएगा इसमें दो टीस्पून धनिया का पाउडर। और ये जो हमने हरी मिर्चें शुरू में पीसी थी वो हमें इसमें डाल देनी है, हरी मिर्चों का पेस्ट। और थोड़ा सा इसको भून लेंगे जिससे कि जो अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। चार से पाँच मिनट मैंने इसको भूना है और अब हमें डाल देना है इसके अंदर एक कप दही। तो तकरीबन 200 ग्राम के करीब इसमें दही डाल देंगे और दही के साथ भी इसको भून लेते हैं तीन चार मिनट के लिए। तो यहाँ पर जो मटन है वो दही के साथ भी भुन चुका है। तो अब हमने इसमें डाल देना है जो हमने खुशबूदार Pulao का मसाला तैयार किया था, ये पूरा ही मसाला हम इसमें डाल देंगे और इसको भी एक मिक्स दे देंगे। अब हमें इसमें चावल शामिल करने हैं। एक किलोग्राम mutton में मैं चार कप यानी कि 800 ग्राम चावलों का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो एक किलोग्राम mutton में एक किलोग्राम चावल का ही यूज़ कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के मुताबिक। अब हमें इसमें Yakhni शामिल कर देनी है। कुल मिलाकर हमें इसमें छः कप पानी डालना है। तो पहले हम Yakhni डालेंगे, बाद में पानी डालेंगे। तो ये तीन कप के करीब Yakhni है, ये इसमें चली जाएगी। और इसी के साथ हम इसमें तीन कप पानी डाल देंगे। कुल मिलाकर छः कप पानी का हमें इस्तेमाल करना है। चार कप चावल के लिए हम छः कप पानी यूज़ करेंगे, यानी कि डेढ़ गुना ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करेंगे। और चावल जो थे वो अच्छी तरह से भीगे हुए हैं और मैंने लॉन्ग ग्रेन राइस का इस्तेमाल किया हुआ है, जो कि आधे घंटे के लिए मैंने भिगो दिए थे। यहाँ पर जो पानी है वो मैं गर्म पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप सादा पानी भी यूज़ कर सकते हैं, बस गर्म पानी से जो है वो उबाल जल्दी आ जाती है। अब हम इसमें चार से पाँच हरी मिर्च भी डाल देंगे और हरे धने के पत्ते डालेंगे, खुशबू अच्छी आएगी इससे। तकरीबन आधा कप के करीब मैंने डाले हैं। और अब इसमें डालेंगे खुशबू के लिए Kewra water, तकरीबन दो टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ, लेकिन ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है, तो अब हम डालेंगे इसमें चावलों के हिसाब का नमक। तो तकरीबन एक टेबल स्पून भर के मैंने इसमें नमक डाला है। आप इस टाइम पर इसको टेस्ट कर लीजिएगा, नमक कम लगता है तो और डाल लीजिएगा। अब हम इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आने का वेट कर लेंगे। मैंने इसको ढक दिया है जैसे कि उबाल जल्दी आ जाएगी। और अब हमें एक बार इसको ऊपर नीचे कर लेना है और गैस की फ्लेम को अब हम धीमा कर देंगे और लो फ्लेम पर अभी हम इसको पाँच मिनट पकाएंगे। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर मैंने इसको तकरीबन पाँच मिनट पकाया है। अब हमें एक बार इसको फिर से खोलना है और जो हमने तली हुई प्याज ली हुई थी वो हमें इसमें गार्निश कर देनी है। और साथ में हम इसमें थोड़ा सा देसी घी भी डाल देंगे, तकरीबन डेढ़ से दो टीस्पून। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे Pulao में खुशबू अच्छी आती है। अब हम इसको फिर से ढक देंगे और अब हमें इसको दम पर रखना है। तो इसके नीचे आप कोई भी हैवी बॉटम तवा लगा दीजिए और पहले उसको हाई फ्लेम पर गर्म कर लीजिए तवे को। और जब तवा अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस की फ्लेम को लो करके दस से बारह मिनट के लिए इसको दम कर लीजिएगा।
तो यहाँ पर लो फ्लेम पर तकरीबन 12 मिनट के लिए मैंने इसको दम किया है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खुशबूदार हमारा Mutton Degi Pulao बनकर तैयार है। अब हमें हल्के हल्के हाथों से इसको ऊपर नीचे कर लेना है। बहुत ही जेंटल हाथों से करेंगे जिससे कि हमारे चावल जो हैं वो टूटे ना। और अब हमें क्या करना है, इसको फ़ौरन सर्व नहीं करेंगे, इसको हम ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। गैस ऑफ करके 10-15 मिनट के लिए आप इसको रेस्टिंग पर छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आप इसको सर्व कीजिएगा, फिर आप देखेंगे कितने बेस्ट रिजल्ट्स आते हैं इसके। और अब 15 मिनट के बाद मैं इसको सर्व कर रही हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही खुशबूदार हमारा Pulao बनकर तैयार है, जो कि आपने देखा कितनी आसानी से बनकर तैयार हुआ। बहुत ही इंस्टेंट बनने वाला बहुत ही बेहतरीन Pulao है। आपके घर में अचानक से मेहमान आ जाएं या फिर आपको कुछ अच्छा सा खाने का मन कर रहा हो तो फिर आप ये बेहतरीन सा Pulao बनाएं, बहुत ही क्विकली बन जाएगा और बहुत ही लजीज बनेगा। उम्मीद करती हूँ Mutton Degi Pulao की ये आसान और बहुत डिलीशियस रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ट्राई कीजिए और मुझको अपनी फीडबैक्स लाजमी दीजिए कैसे बनकर तैयार हुआ आपका Mutton Degi Pulao। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।